तो भाई लोग, Prabhash, Amitabh Bachchan, Deepika Padukone, kamal haasan जैसे स्टार कास्ट से सजी kalki 2898 AD movie आ चुका है। और भाई मैं क्या ही बताऊं, सबसे पहले तो मैं Nag Ashwin की तारीफ करना चाहूँगा, उसके लिए तालियां बजाना चाहूँगा भाई। जिस तरीके से उसने अपना विजन को हमारे सामने प्रस्तुत किया है भाई, काबिले तारीफ है, बहुत ही कमाल का है। और भाई हम लोग को जैसा कि पता है कि ये movie भारी भरकम बजट के साथ आता है, लगभग 600 करोड़ के बजट में ये movie बनी है। और 600 करोड़ कहाँ फूका है Nag Ashwin ने, ये सब हमें movie में देखने को मिलता है। और जैसा कि पता है कि 600 करोड़ की बजट में movie कई सारी बन चुकी है, पर उस तरीके से कमाल नहीं दिखा पाया है। खास करके आदि पुरुष ने 600-700 करोड़ के बजट में बनी थी और उसका प्लॉट बहुत ही खराब निकल के आया था। और यहाँ पे Nag Ashwin का विजन साफ साफ नजर आता है इस movie में। मैं भाई जितना भी तारीफ करूँ इस movie के लिए, Nag Ashwin के लिए, वो बहुत कम नजर आएगा। ये इंडियन सिनेमा की जीत है और ये तो शुरुआत है। Nag Ashwin ने वो स्टैंडर्ड सेटअप किया है कि आगे भी इस तरीके का movie हमें देखने को मिलेगा भाई। और रही बात इस movie की, इसकी स्टोरी के बारे में मैं ज्यादा कुछ नहीं बताऊंगा। तो जैसा कि हम लोग को trailer और टीजर देखने के बाद थोड़ा बहुत अंदाजा हुआ था, जो कि काशी नाम का एक शहर है जो कि आखिरी शहर है और इस movie में नजर आता है। और वहां पे ना तो पानी है और ना ही ताजा हवा, और लोग वहां पे पानी के लिए तरस रहे हैं और पानी को पी और पानी को पीने के लिए खरीदना पड़ता है। और Nag Ashwin की इस दुनिया में यानी कि काशी में पैसा नहीं चलता, यहाँ पे पैसा की जगह यूनिट्स चलता है। और वहीं जो Prabhash है उसको जाना है कॉम्प्लेक्स, और कॉम्प्लेक्स नाम का एक सिटी भी है, और कॉम्प्लेक्स में जाने के लिए Prabhash को चाहिए यूनिट्स, और Prabhash को कॉम्प्लेक्स जाने के लिए यूनिट्स को इकट्ठा करना पड़ेगा, यानी कि उसे बाउंटी हंटर का काम करना पड़ेगा। तो इस बीच बाउंटी हंटर के लिए उसने Deepika Padukone को यानी कि सुमति को पकड़कर कॉम्प्लेक्स ले जाना चाहता है, ताकि वो भी कॉम्प्लेक्स जा सके और अपना सपना पूरा कर सके। और भाई Prabhash के लिए कॉम्प्लेक्स और Deepika Padukone के बीच में एक इंसान खड़ा है, या फिर ये बोल सकते हैं भगवान खड़ा है, यानी कि अश्वत्थामा, जिसका रोल प्ले कर रहे हैं Amithabh बच्चन। और जिस तरीके से भाई Amithabh बच्चन ने इस कैरेक्टर को जिया है ना भाई, तो उसके लिए एक शब्द भी नहीं है। मैं जितना भी बोलूं उतना भी कम लगता है, और मैं कुछ भी नहीं हूं भाई Amithabh बच्चन के इस कैरेक्टर को जज करने के लिए। और भाई अब इस movie में तुम्हें देखने को मिलेगा और जो Amithabh बच्चन है यानी कि अश्वत्थामा, जो कि सुमति को प्रोटेक्ट कर रहा है यानी कि Deepika Padukone को, तो, तो क्या इस movie के अंतिम तक Deepika Padukone यानी कि सुमति को प्रोटेक्ट कर पाएगा या नहीं, इस movie में देखने को मिलेगा। और इस बीच किस तरीके से अश्वत्थामा और अश्वत्थामा और भैरवा के बीच फाइट्स होता है वो तुम्हें movie देखने के बाद ही पता चलेगा। और भाई जब ये movie स्टार्ट होता है तो तुम्हें कमाल का दृश्य देखने को मिलेगा। तुम लोग सोचोगे कि ये क्या है भाई, क्या बना दिया है Nag Ashwin ने। और भाई ये movie लगभग 3 घंटे का है, तो फर्स्ट हाफ इतना ज्यादा लंबा लगने लगता है कि तुम लोग थोड़ा बहुत बोर हो सकते हो, पर ये तुम्हारे ऊपर है कि तुम लोग इस movie को कितना ज्यादा इंजॉय कर रहे हो, इंजॉय के साथ देख रहे हो, उसके हिसाब से इस movie का फर्स्ट हाफ तुम लोग को लंबा लगने लगेगा। पर भाई मैं इससे एग्री नहीं करता, क्योंकि इस तरीके का movie जिसमें हमें फुल एक्सप्लेनेशन देखने को मिल रहा है, हर एक कैरेक्टर के बारे में हमें जानने को मिल रहा है, तो ये लंबा टाइम जितना भी लिया है वो बहुत ही अच्छा लगता है मुझे, खास करके पसंद आया है। और तुम लोग को देखने का तरीका अलग हो सकता है, लेकिन ये फर्स्ट हाफ भी मुझे बहुत ज़्यादा एंगेजिंग लगा। लेकिन सेकेंड हाफ में जब हम जाते हैं तो ये movie कहाँ से कहाँ चले जाता है, इसका अंदाज़ा तुम लोग नहीं लगा सकते यार। क्या गजब का है, माइंड ब्लोइंग, मैं तुम लोग को बता भी नहीं सकता कितना ज़्यादा ये movie इमोशनली हमारे साथ कनेक्ट हो जाता है। और भाई मैं इस movie के लिए एक ही चीज़ से नाराज़ हूँ, वो है दिशा पटानी। उसको क्यों इस movie में घसीटा भाई ज़बरदस्ती के लिए? वो नहीं भी होती ना तो ये movie भी चलता भाई। बाकी जितने भी कैरेक्टर्स है, जितने भी एक्टिंग किया है भाई, बहुत ही कमाल का एक्टिंग किया है। और खास करके अमिताभ बच्चन के लिए मैं तो बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज़ हूँ भाई। सॉरी Prabhash, सारा टाइम लाइन भाई अमिताभ बच्चन ले गए हैं। जिस तरीके से इस एज में अमिताभ बच्चन ने अपना कैरेक्टर को जिया है, अपना एक्टिंग स्किल हमारे सामने रखा है भाई, बहुत ही लाजवाब है। और साथ ही साथ kamal haasan और बाकी भी कैरेक्टर है, उसने बहुत अच्छे तरीके से निभाया। जिस तरीके से हमें इस movie में कॉमेडी देखने को मिलता है Prabhas के जरिए से, वो वो बहुत ही अच्छा है, पर कुछ कुछ जगह वो काम करता है और कुछ कुछ जगह पे नहीं। तो ये मेरे लिए सरप्राइज था कि Prabhas भी इस तरीके से एक्टिंग कर सकता है। और बाहुबली के बाद Prabhas का जो कमबैक हो रहा है वो ये movie है। ये movie भाई बहुत ही कमाल करने वाली है। और भाई इसके V F X, C G I, colours और जो भी परफॉर्मेंस है वो बहुत ही लाजवाब निकल के आया है। और जितना भी वी एफ एक्स आया है, जितना भी फाइट सीन नजर आया है भाई, वो एक एक फ्रेम बाय फ्रेम देख कर बनाया गया है। बहुत ही डिटेल से ये movie, बहुत ही डिटेलिंग से इस movie को बनाया गया है। और कहाँ पे 600 करोड़ यूज़ किया गया है वो नज़र आता है। और जितना भी इसमें महाभारत का सीक्वेंस दिखाया गया है वो तो बहुत गूज़बम्प फील होता है भाई। इसका म्यूजिक देख लो, इसका वी एफ एक्स भी देख लो भाई, बहुत ही लाजवाब। मैं इसमें कोई भी कमी नहीं निकाल सकता। और क्लाइमैक्स का जो सीन है, Prabhas का जो कैरेक्टर सरप्राइज आता है भाई, वो मैं तुम लोग को नहीं बताऊंगा। तुम लोग जाकर के उसको, तुम लोग जाकर के इस movie को देखो। और हाँ, लास्ट में तुम लोग उठ कर मत जाना, थोड़ा बहुत एक सरप्राइज तुम्हें देखने को भी मिलेगा। और इस movie में बहुत सारा कैमियो भी देखने को मिलता है, जो कि अगले आने वाले पार्ट में बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है भाई। और भाई मैं इस movie को देखने के बाद कुछ अलग फील कर रहा हूँ। इस तरीके का movie बार बार देखने को नहीं मिलता, तो तुम लोग जाओ और इस movie को जरूर से देखना। तो नीचे कमेंट करके भी बताओ तुम लोग को ये movie कैसा लगा है। और वीडियो को लाइक कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को भी जाके सब्सक्राइब कर सकते हो। और मेरा रिएक्शन वाला वीडियो नहीं देखे हो तो उसको भी जा करके देख सकते हो।